तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अहिंदी का चैप्टर नंबर थ्री पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है कर्मवीर। और ये जो कर्मवीर नाम का चैप्टर है ये एक कविता है और इस कविता के लिखने वाले यानी कि रचनाकार का नाम है अयोध्यासिंहउपाध्याय हरिऔध। देखिए कितना लंबा चौड़ा नाम है, लेकिन आपको उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, बस आप लोगों को लिखने वाले का नाम याद कर लेना है, भले ही चार हाथ का क्यों ना नाम हो, बस याद कर लेना है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए कर्मवीर कविता के कवि कौन है। तो कवि कौन है जी, इस कविता के लिखने वाले कौन है? तो अयोध्यासिंहउपाध्याय हरिऔध, तो याद रखिएगा, ठीक है। तो अब चलिए जरा इस कर्मवीर नाम के इस कविता को समझ लेते हैं कि आखिर इस कविता में बताया क्या गया है। लेकिन उससे पहले आप लोग सबसे पहले कर्मवीर को समझिए कि कर्मवीर किसे कहते हैं। देखिए, जो कर्म के वीर होते हैं ना, उसे ही हम कर्मवीर कहते हैं। जो अपने काम को वीरता से करे, अपने काम से कभी जी ना चुराए, वो अपना एक लक्ष्य सेट कर लेते हैं, गोल सेट कर लेते हैं कि मुझे ये पा लेना है। अब उसको पाने के लिए वो कर्म करना शुरू करते हैं, काम करना शुरू करते हैं, और तब तक वो कर्म करते हैं जब तक वो अपने लक्ष्य को प्राप्त ना कर लें, वो उसको पा ना ले, ठीक है। कर्मवीर जो होते हैं ना, वो कर्म सिर्फ करते रहते हैं, फल की चिंता नहीं करते। फल देने वाला तो ऊपर वाला है। अपने वो कर्म में, जो कर्मवीर होते हैं ना, अपने काम में सच्ची निष्ठा और श्रद्धा रखते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, बस उनको कर्म करना है। इस दुनिया में कोई भी ऐसा काम नहीं है जो कर्मवीर ना कर सके। अगर वो ठान ले कि मुझे ये करना है तो वो कर ही लेते हैं, चाहे उनके ज़िंदगी में कितनी भी रुकावट, कितनी भी परेशानियां क्यों ना आ जाए। कुछ लोग जो होते हैं ना कि किसी भी काम को शुरुआत करते हैं और दो तीन दिन तक करते हैं तो उसमें उकता जाते हैं कि छोड़ो, बहुत ज़्यादा इसमें टेंशन वेंशन है, बहुत काम करना पड़ रहा है, छोड़ो अब नहीं करेंगे, दो तीन दिन में ही उकता जाते हैं। लेकिन कर्मवीर ऐसे नहीं होते हैं। वो गोल सेट कर लिए तो उस पर चाहे कितना भी वो बोरिंग काम क्यों ना हो, उसको करके ख़त्म ही करेंगे और उस लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेंगे, ठीक है। तो उसी कर्मवीर के बारे में इस कविता में बताया गया है। बहुत ही खूबसूरत तरीके से अयोध्यासिंहउपाध्याय इस कविता को लिखे हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को इस कविता का हर एक एक लाइन पढ़कर समझाती हूँ। देखिए, शुरू में लिखे हैं अयोध्यासिंहउपाध्याय हरिऔध, पूरा नाम है, लिखे हैं कि देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबरात नहीं, राह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं। इसमें बोल रहे हैं कि कर्मवीर के ज़िंदगी में कितनी भी बड़ी बड़ी बाधा और कितनी भी अलग अलग टाइप की रुकावट क्यों ना आ जाए, ठीक है, विविध यानी कि अलग अलग प्रकार की, कितनी भी अलग अलग प्रकार की रुकावट उनकी ज़िंदगी में क्यों ना आ जाए, लेकिन वो देखकर बहुत ज़्यादा घबराते नहीं, उससे डट कर सामना करते हैं। राह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं, यानी कि ये जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, ये भाग के भरोसे नहीं रहते हैं। ये इस तरह नहीं सोचते कि मेरे भाग में लिखा था ये दुख दुख तो मुझे मिलेगा ही नहीं, ये भाग के भरोसे नहीं रहते हैं, ये भाग अपने भाग पर नहीं पछताते हैं। काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। बोल रहे हैं कि इनके ज़िंदगी में कितना भी कठिन काम क्यों ना आ जाए, लेकिन उसको करते समय वो उकताते नहीं हैं, उस काम को वो कर ही लेते हैं। भीड़ में चंचल बने, यानी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, देखते हैं कि कोई मेहमान आया है या फिर भीड़ में अपने आप को दिखाने लगते हैं कि मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ। लेकिन कर्मवीर जो होते हैं ना, ये अपने आप को नहीं दिखाते हैं कि मैं ये हूँ वो हूँ, अपने आप को ऊंचा नहीं दिखाते हैं, ठीक है। ये सिंपल नॉर्मल रहते हैं कर्मवीर लोग। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वे ही मिले फले फूले। बोल रहे हैं कि ये कर्मवीर कर्मवीर लोग जो होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा बर्दाश्ती होते हैं, बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करते हैं, ठीक है, सहते हैं किसी भी चीज़ को, उस सहन, इनके अंदर ना सहन शक्ति बहुत ज़्यादा होती है और यही होता है जिसके वजह से मतलब ये सब जगह और सब काल में सभी जगह जो है ना यही फले फूले मिलते हैं, ठीक है। इनके बुरे दिन भी, मतलब इनके सहन शक्ति इतना ज़्यादा होती है कि इनके बुरे दिन भी भले हो जाते हैं, किसी भी चीज़ को ये सह लेते हैं, ठीक है। आज करना है जिसे करते उसे है आज ही, सोचते कहते जो कुछ कर दिखाते हैं वही। बोल रहे हैं कि कर्मवीर लोग जो होते हैं ना, उस जिनको जो काम को उनको आज करना रहता है उसको आज ही करके वो दिखा देते हैं। जिस काम को कर्मवीर आज कर कर्मवीर को आज करना है उस काम को उसी दिन करके दिखा देते हैं। सोचते हैं, जो सोचते हैं और जो कहते हैं उसको करके दिखाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि कहते हैं कि मैं ये करूँगा, ठीक है, और दो तीन दिन गुजर जाता है लेकिन उस काम को नहीं करते हैं। लेकिन कर्मवीर लोग जो होते हैं ना, वो सिर्फ कह कर नहीं रह जाते, उस काम को करके भी दिखाते हैं। जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं, ठीक है। मानते जी की है, सुनते हैं सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। सबकी राय को लेते हैं। इस दुनिया में तो बहुत सारे लोग हैं जो राय फ्री एडवाइस देने के लिए तैयार रहते हैं। तो कर्मवीर लोग जो होते हैं ना, सबकी राय को, सबकी बातों को सुनते सुनते हैं, लेकिन करते वही हैं जो इनका मन कहता है। ये अपने जी की, अपने दिल की सुनते हैं और अपने मन का करते हैं। भले ही सबकी राय लेंगे, सबका बात रखेंगे, सबकी बात सुन लेंगे, लेकिन करेंगे ये अपने मन का, ठीक है। जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप, यानी कि ये जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, ये अपने आप की खुद से ही मदद कर लेते हैं। ये किसी और पर डिपेंड नहीं रहते हैं कि वो आकर मुझे मदद करेगा, वो मुझे आकर हेल्प करेगा, नहीं, ये अपने आप की खुद से ही हेल्प कर लेते हैं। भूल कर वे दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। इसमें बोला जा रहा है कि ये जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, वो भूल कर भी किसी दूसरे इंसान का मुंह नहीं ताकते कि वो आएगा तो ये काम शुरू किया जाएगा, वो आएगा तो मेरी हेल्प करेगा, ठीक है, वो आएगा तो मतलब ये काम किया जाएगा, ठीक है। ये किसी भी भूल कर भी किसी भी इंसान का मुंह नहीं ताकते, ये किसी का इंतज़ार नहीं करते, ये अपने कम कर्म में ही मग्न रहते हैं, अपने काम को ही करते रहते हैं। और कौन ऐसा काम है इस दुनिया में जिसे कर्मवीर नहीं कर सकते? हर काम कर सकते हैं। कोई भी इस दुनिया में ऐसा काम नहीं है जिसे कर्मवीर नहीं कर सकते। अगर ये ठान लिए कि मुझे ये काम करना है तो बस वो करके ही छोड़ते हैं, ठीक है, जो कभी अपने समय को यूँ बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं। इसमें बोला जा रहा है कि ये जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, यूँ अपने समय को नहीं बिताते हैं, इनका हर एक एक समय, हर एक एक सेकंड इंपॉर्टेंट होता है। ये अपने समय के इसी तरह फिजूल खर्च नहीं कर देते हैं। कहा जाता है कि समय को वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर आज आप समय को बर्बाद करेंगे ना तो कल होकर समय आपको बर्बाद कर देगी। ठीक है, इसीलिए अपना हर एक एक समय, हर एक एक सेकंड, हर एक एक मिनट सोच समझ कर मतलब यूज़ कीजिए उसका। ठीक है, और सबसे ज़्यादा अपने गोल के, अपने गोल यानी अपने लक्ष्य की तरफ आ, मतलब अग्रसर रहिए, अपने लक्ष्य की तरफ काम करते रहिए कि हाँ मुझे ये काम कर लेना है, उस पर काम करते ही रहिए, निरंतर प्रयास करते रहिए, सफलता ना एक एक ना एक दिन तो ज़रूर मिलेगी। काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं। ये जो कर्मवीर लोग होते हैं काम करने की जगह बातें नहीं बनाते। कुछ लोग होते हैं ना कि बोलते हैं कि मैं ये है, ये तो छोटा सा काम है, मैं तो कर ही लूँगा, ये कौन सी बड़ी बात है, और लंबा लंबा हाँकते हैं। लेकिन कर्मवीर लोग जो होते हैं ना, ये काम करने की जगह बातें नहीं बताते, बस वो काम करना है और काम करते ही रहते हैं। आजकल करते हुए जो दिन गवाते हैं नहीं, यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं। ये आजकल करते हुए ये दिन नहीं गवाते कि आज करूँगा, कल करूँगा, परसों करूँगा, इस दिन से स्टार्ट करूँगा, उस दिन से स्टार्ट करूँगा, नहीं। ये आज करना है मतलब अभी करना है, अभी से ही शुरू कर देते हैं काम करना। ठीक है, और यत्न करने में कभी ये जी नहीं चुराते हैं, यानी कि प्रयास करने में कभी जी नहीं चुराते हैं, हमेशा प्रयासरत रहते हैं, प्रयास करते ही रहते हैं। ठीक है, बार वो अपने लक्ष्य को सिलेक्ट कर लेते हैं और उस पर काम करना शुरू करते हैं, फेल होते हैं फिर से वो स्टार्ट करते हैं और फिर शुरू से मतलब प्रयास करते हैं, फिर फेल होते हैं, फिर वो अपने आप में कमी ढूंढते हैं कि मेरे अंदर कौन सी कमी है जिसके वजह से मैं फेल हो जा रहा हूँ। फिर एक नए तरीके से, नए जुनून के साथ फिर से वो प्रयास करते हैं और सफलता को अचीव करने के लिए कर्म करना शुरू करते हैं। मतलब फेल भी हो जाते हैं ना तो ये डीमोटिवेट नहीं होते हैं। कोई इंसान होते हैं ना जो कि कोई काम करने के लिए, कोई लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, कोई चीज़ को पाने के लिए काम करते हैं और जब वो नहीं मिल पाता है, बार बार फेल हो जाते हैं, तो वो छोड़ते हैं कि छोड़ो जाओ, नहीं नहीं मिलेगा तो जाने दो। ठीक है, लेकिन कर्मवीर जो होते हैं ना, ये उकताते नहीं हैं। ये कितना हजारों बार भी फेल क्यों ना हो जाए, लेकिन उस काम को करके, उस चीज़, जो चीज़ इनको पाना है उसको पा कर ही छोड़ते हैं, उस लक्ष्य को अचीव करके ही छोड़ते हैं। ये उकताते नहीं हैं, भले हज़ार बार क्यों ना फेल होना पड़े इनको। ठीक है, बात है वह कौन जो होती नहीं उनके किए, वे नमूना आप बन जाते हैं औरों के लिए। ये कर्म करते रहते हैं, फल की चिंता नहीं करते, कर्म करते रहते हैं और यही वजह है कि ये दूसरों के लिए नमूना बन जाते हैं। जितने भी लोग हैं इनकी तारीफ़ करना शुरू कर देते हैं कि देखो कितना अच्छा काम कर रहा है, ये दूसरों के लिए नमूना बन जाते हैं कि इसके तरह ज़रा बन कर दिखाओ तो। ठीक है, ये सिर्फ अपने कर्म के प्रति ही क्या सक्रिय रहते हैं। चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर करे जो शेर का भी सामना। चिलचिलाती धूप यानी कि बहुत ही कड़ी धूप को भी ना ये चांदनी बना देते हैं, काम काम पड़ने पर शेर का भी ये सामना कर लेते हैं।
काम आ जाए वैसे तो ये शेर का भी सामना क्यों ना करना पड़े, ये शेर का भी सामना कर लेते हैं। जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके है जी में यह ठना। ये हंस हंस के भी लोहे का चना चबा लेते हैं, कितना भी कठिन काम क्यों ना हो उसके कर उसको करके दिखा देते हैं। इनके लिए कुछ भी कठिन नहीं है जब ये ठान लेते हैं कि हाँ मुझे ये काम को कर लेना है। कर्मवीर लोग जो होते हैं ना वो ठान लेते हैं कि हाँ मुझे ये काम को कर लेना है, तो उनके लिए उस कितना भी कठिन क्यों ना काम आ जाए उनके लिए कठिन नहीं होता है। ठीक है, तो इसीलिए आप अपनी ज़िंदगी में ठान लीजिए कि मुझे ये बनना है या फिर मुझे ये लक्ष्य को प्राप्त करना है, और उस उसको ठान लीजिए कि मुझे किसी भी हाल में ये करना है, और उसके लिए कितना भी कठिन काम क्यों ना करना पड़े आप कीजिए, वो कठिन काम आपके लिए आसान लगना लगने लगेगा। कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं, कौन सी गांठ है जिसको खोल वे सकते नहीं। कितना भी कोस क्यों ना चल ले लेकिन वो थकते नहीं। ठीक है, और कौन सी गांठ है, कौन सा काम है जिसको वो कर नहीं सकते, जिसको खोल नहीं सकते, कौन सी वो गांठ है जिसको कर्मवीर नहीं खोल सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। देखिए कितना अच्छे तरीके से अयोध्यासिंहउपाध्याय इस कविता को लिखे हैं। काम को आरंभ करके यो नहीं जो छोड़ते, सामना करके नहीं जो भूल कर मुंह मोड़ते। ये कभी भी काम की शुरुआत कर कर बीच में नहीं छोड़ते, उसको अंत करके ही छोड़ते हैं, उसको पूरा करके ही छोड़ते हैं। सामना करके वो कभी भी मुंह नहीं मोड़ते हैं। अब सामना कर रहे हैं तो किसी भी हाल में डट कर सामना करना है और जीतना है। या तो मैं जीतता हूँ नहीं तो सीखता हूँ, हारता कभी नहीं। ठीक है, तो आप अपनी ज़िंदगी में या तो जीतिए नहीं तो सीखिए, हारिए कभी मत। हार नहीं मानना है, प्रयासरत रहना है, कर्म करते रहना है। जो गगन के फूल बातों से वृथा नहीं तोड़ते, संपदा मन से करोड़ों की जो नहीं जो जोड़ते। गगन के फूल को यानी कि कितनी भी ऊंचाई में फूल क्यों ना हो, गगन मतलब होता है आकाश, आसमान, ठीक है, तो गगन के फूल को यानी कि इनकी लक्ष्य की कितना भी ऊंचा क्यों ना हो, कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उसको बातों से नहीं तोड़ते हैं, उसके प्रति काम करते हैं, काम करके अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं, काम करके ही वो अपने ऊंचाई के फूल को, अपने ऊंचाई के लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। मन के संपदा से वो करोड़ों की नहीं जोड़ते, मन से वो नहीं करते, वो कर्म से करते हैं किसी भी काम को। बन गया हीरा उन्हीं के हाथ से है कार्बन, कांच को करके दिखा देते हैं वो उज्जवल रतन। के हाथ में कार्बन कोयला ही क्यों ना दे दिया जाए, लेकिन उसको भी ये हीरा में बदल देते हैं। इतना ये कर्म के प्रति निष्ठा रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं। कांच को करके दिखा देते हैं उज्जवल रतन, और ये कांच को भी उज्जवल रतन करके दिखा देते हैं, उसको चमकीला और उसको खूबसूरत आ, मतलब क्या बोला जाता है, बेशकीमती उसको चीज़ बनाकर दिखा देते हैं। किस इनके हाथ में कांच ही क्यों ना दे दिया जाए, ये इतने मतलब क्या बोला जाए, इतने मतलब ये पॉजिटिव माइंड के होते हैं और इतना कर्म में निष्ठा रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं कि किसी किसी भी काम को ये मतलब दिल से करते हैं कि ही किसी भी पत्थर को भी ये हीरा बना सकते हैं। ठीक है, पर्वतों को काट कर सड़कें बना देते हैं वे, सैकड़ों मरुभूमि में नदियां बहा देते हैं वे। बोल रहे हैं कि यो कर्मवीर होते हैं कितना भी कठिन काम क्यों ना, पर्वतों को काट कर भी ये सड़कें बना देते हैं। सोचिए, पर्वतों, पहाड़ पर्वतों को काट कर भी ये क्या बना देते हैं, सड़कें बना देते हैं। सैकड़ों मरुभूमि में नदियां बहा देते हैं, हजारों मरुभूमि क्यों ना आ जाए उनमें ये नदियां बहा देते हैं। गर्भ में जल राशि के बेड़ा चला देते हैं वे, जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं। ये ये जो पृथ्वी का गर्भ है ना, इसमें भी वो जल राशि का बेड़ा चला देते हैं। मतलब उस नदी का बहाव में भी ये किसी ना किसी तरह अपना रास्ता निकाल लेते हैं। जंगलों में भी ये महामंगल रचा देते हैं। कुछ लोग जो होते हैं ना, ये सोचते हैं कि मैं ये काम किया तो इसका फ़ायदा तो होना चाहिए, वो तुरंत ही फ़ायदा ढूंढने लगते हैं। लेकिन ये जो कर्मवीर होते हैं ऐसा नहीं होता। ये जंगलों में भी, ये जहाँ भी जाते हैं ना, एक नए रास्ते से उसका मोड़ निकाल देते हैं। जंगल में भी महामंगल रचा, जंगल में भी जाते हैं ना तो उस जंगल का एक मतलब नया रूप दे देते हैं, महामंगल रचा देते हैं। समझ रहे हैं। भेद नभ तल का उन्होंने है बत, बहुत बतला दिया है, उन्होंने ही निकाली तार की सारी क्रिया। मतलब बोल रहे हैं कि ये जो कर्मवीर है होते हैं ना, ये क्या करते हैं, ये क्या किए हैं, मतलब किसी भी काम को आसान करने का एक तरीका बता दिए हैं। ये एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी काम को आसान कर सकते हैं। ठीक है, आज से पहले हज़ारों करोड़ सालों में इतना डेवलपमेंट हुआ है, आज हम इतनी सारी यूनिक चीज़ें देखते हैं। ठीक है, जहाज़, ट्रेन वगैरह, यहाँ तक कि देखिए मान लीजिए ये कलम ही है, मार्कर ही है, तो मार्कर कैसे आया? पहले के ज़माने में तो मतलब पत्थर पर वो क्या बोला जाता है, काट काट कर लिखा जाता था, और उसके बाद से वो क्या बोला जाता था, ठीक मतलब पत्थर से लिखा जाता था। तो क्या अब मतलब उसमें डेवलपमेंट हुआ और दवात और वो क्या बोला जाता है, कलम आया, कलम और दवात, फिर कलम और दवात से लिखा जाने लगा। फिर कर्मवीर का ही तो ये काम है ना कि उन्होंने सोचा कि इसको और आसान कैसे बना दिया जाए और उन्होंने कलम बना दिया। मतलब वो बार बार फेल हुए होंगे उस कलम को बनाने के लिए, लेकिन फिर भी वो कलम को बनाकर तैयार तो किए, काम को आसान तो किए। तो ये जितनी भी जो ट्रिक है कर्मवीर के पास होती है, कर्मवीर चाहे कुछ कोई भी काम कर सकते हैं। आज यहाँ तक कितना भी जो भी डेवलपमेंट हुआ है, मोबाइल वगैरह, टेक्नोलॉजी, ये सारी चीज़ें कर्मवीर का ही तो काम है। क्या वो इस चीज़ को करने के लिए फेल नहीं हुए होंगे? हज़ार बार फेल हुए होंगे, लेकिन कर करके तो दिखाए। इस कलम को बनाने के लिए वो बार बार फेल हुए होंगे, लेकिन क्या वो ठान कर मतलब वो हार कर बैठ जाते और नहीं करते तो क्या क्या आज ये मार्कर और कलम बन पाता? नहीं बन पाता। तो कर्मवीर ही है जो काम के प्रति निष्ठा रखते हैं और कभी अपने काम को मतलब काम से हार कर नहीं बैठते, उस काम को तब तक करते हैं जब तक उन्हें सफलता ना मिल सके। कार्य स्थल को वे कभी नहीं पूछते वह है कहाँ, कर दिखाते हैं असंभव को भी संभव वे वहाँ। ये काम को नहीं ढूंढते कि काम मिलेगा तो हम करेंगे, नहीं, ये काम को खुद बनाते हैं और असंभव को भी ये संभव करके दिखाते हैं। इतना ये काम में निष्ठा रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं। जो काम को ठान लेंगे बस वो करके दिखाते हैं। ये काम काम करने के जगह को नहीं ढूंढते कि काम मिलेगा तो करेंगे, यहाँ पर काम है तो मैं ये करूँगा, नहीं, ये काम को खुद बनाते हैं और असंभव काम को भी ये संभव बनाकर दिखाते हैं। उलझने आकर उन्हें पड़ती है जितनी ही जहाँ, वे दिखाते हैं नया उत्साह उतना ही वहाँ। बोला जा रहा है कि जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, इनको जिस काम में ज़्यादा उलझने मिलती है, ज़्यादा कठिन और ज़्यादा रुकावटें आती है ना, ज़्यादा परेशानी आती है, उस काम को ये और भी उत्साह के साथ करते हैं, और भी दिल लगाकर और और भी दिलचस्पी के साथ उस काम को करते हैं। किसी इस काम में इतनी रुकावट आ रही है, मतलब इस काम को किसी भी हाल में मुझे कर देना है। देखिए, जीतने का मज़ा तब आता है ना जब लोग आपके हारने का इंतज़ार कर रहे हो, जब हज़ारों लोग आपके आसपास के लोग, लाखों हज़ारों लोग आपके हारने का इंतज़ार कर रहे हो ना, उस वक्त जीतने का मज़ा ही कुछ और होता है। वाकई में डाल देते हैं विरोधी सैकड़ों ही अड़चने, वे जगह से काम अपना ठीक करके ही टले। बोला जा रहा है कि ये जो कर्मवीर होते हैं, इनके रास्ते में, ठीक है, बहुत सारे विरोधी, इनके दुश्मन लोग अड़चने डालते हैं, रुकावटें डालते हैं, लेकिन ये अपना काम कर कर ही वहाँ से हटते हैं, अपना काम करके ही वहाँ से टलते हैं। जब कोई इंसान सफल होने लगता है ना, तो उसके रास्ते में बहुत सारी रुकावटें आती है। कुछ दुश्मन और मतलब देखकर जलने वाले इंसान होते हैं जो कि रुकावटें डालना शुरू कर देते हैं, और जब इस तरह की कुछ लोग रुकावटें डालना शुरू कर देना तो समझ जाइए कि आप सफल होने वाले हैं और उसको किसी भी हाल में उस काम को करके ही रहना। तो ये जो कर्मवीर लोग होते हैं, इनके रास्ते में बहुत सारे लोग हैं, सैकड़ों लोग जो हैं रुकावटें डालते हैं, लेकिन ये अपने काम को करके ही वहाँ से टलते हैं, वहाँ करके ही हटते हैं। सब तरह से आज जितने देश है फूले फले, बुद्धि विधा धन विभव के हैं जहाँ डेरे डले। बोला जा रहा है कि जिस देश में बुद्धि विधा धन विभव हो, उसका डेरा हो, उस देश को ना फलने फूलने से कोई नहीं रोक सकता। वो देश बहुत ज़्यादा फलता फूलता है, बहुत प्रगति करता है, विकसित होता है वो देश। ठीक है, जिस देश में कर्मवीर लोग रहते हैं, जो अपने काम के प्रति निष्ठा रखते हैं, अपने काम को बीच में नहीं छोड़ते, उस काम को करके ही दम लेते हैं, इस तरह के कर्मवीर लोग जिस देश में रहते हैं ना, उस देश वो हमेशा देश प्रगति करता रहता है। वे बनाने से उन्हीं के बन गए इतने भले, वे सभी है हाथ से ऐसे सपूतों के पले। बोला जा रहा है कि जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, ये सपूतों के पले होते हैं, ये अपने हाथ से जो कुछ भी बनाते हैं ना, वो बन के तैयार हो जाता है। ये जो कुछ भी चाहते हैं उसको बना कर रखते हैं, जो काम को करना चाहे, जिस तरह कर, जिस तरह बनाना चाहे वो बना देते हैं। ठीक है, लोग जब ऐसे समय पाकर जन्म लेंगे कभी, देश की और जाति की होगी भलाई तभी। बोला जा रहा है कि इस तरह के कर्मवीर लोग जिस देश में ना जन्म लेंगे तभी इस देश की भलाई होगी, क्योंकि ये जो कर्मवीर लोग होते हैं ना, ये अपना कर्म तो करते ही हैं, कर्म में अपना श्रद्धा निष्ठा रखे रहते हैं, लेकिन उसके साथ साथ दूसरों की भी भलाई करना नहीं छोड़ते, और ख़ासकर गरीब और लाचार लोगों की ये बहुत दिल व जान से मतलब हेल्प करते हैं, उनकी मदद करते हैं, अति पछ अति पिछड़े लोगों की बहुत ज़्यादा भलाई करते हैं। आजकल तो इस इस देश में, इस दुनिया में मतलब सभी लोग सेल्फिश हो गए, सभी लोग खुद के बारे में सोच रहे हैं, अपने से नीचे लोगों को और दूसरे लोगों की भलाई के बारे में तो सोचना ही है, बस अपनी भलाई होनी चाहिए। वही इस लास्ट लाइन में बताया गया है कि कर्मवीर लोग जो है अगर इस देश में पैदा होने लगे, जन्म लेने लगे, तो इस देश की प्रगति होने से कोई नहीं रोक सकता।
क्योंकि कर्मवीर लोग हमेशा दूसरों की भलाई सोचते हैं और इसीलिए आप अपने कर्म को मत भूलिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो, ताकि आप लोग इस चैनल के माध्यम से बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सके, आप लोगों की भलाई हो सके और आप लोगों का रिजल्ट दी बेस्ट आए। ठीक है, और अगर आप लोग पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा और उसके बाद से इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।